ना सदा सिन्नो सदा सित्त दा नीम ना सित्र जो नो व्यो मा परोयत किमा वरिवह कुह कस्य शरमनम भा किमा सित गहनम गवेरं अंत्रिष्टी से पहले सत नहीं था असत भी नहीं अंतरिक्ष भी नहीं आकाश भी नहीं था चिपा था क्या कहा किसने ढखा था उस पल को अगम अतल जल भी कहा था लो भी नहीं था किसे पहले स्थे खड़िश्टी से अधिए चिपा था था उस्वे तुड़ाँ क्रिष्टी का कौन है करता करता है वाह करता उन्चे आकाश में रहता सला अध्यक्ष बना रहता वही सच मुझ में जानता या नहीं भी जानता है किसी को नहीं पता नहीं है पता नहीं है पता यह महज एक इत्तफाख था कि मोहिंजो दरो और हरपा की खोज हो पाई इसमें कोई शक नहीं कि हिंदूस्तान में आज भी पुराने शहर और प्राचीन आलार जमी दोज हैं जब से ये पंक्तियां लिखी गई हैं सिंधू सभ्यता के और कई शहर और गाओं हमें मिले हैं सिंधू घाटी सभ्यता के नश्ट होने के साथ ही साथ शहरी तहजीब भी मानो लुप्त होने लगी पर तक्रीबन सभी जगे क्रिशी परधान खेती हर बस्तियां विक्सित होने लगी आर ये लोग हिंदूस्तान में पांच छे हजार या शायद इससे भी ज़्यादा बरस पहले आये होंगे कई सजीओं तक उत्तर पश्चिम के पहारों से कबीले पे कबीले कुनबे पे कुनबे लहर पे लहर सैकरों बरस तक आते रहे होंगे शायद पहले उन्हें सिंधु घाटी तहजीब वालों ने और दूसरों ने भी रोका मगर फिर उस सैलाब को रोक पाना उनके लिए नमुम्किन हो गया क्या आप उन्हें पहारी दर्नों से नीचे अंजान मैदानों में उतरते हुए नहीं देख पाते इसा से 2000 से 1000 साल पूर्व के दोरान उप महांग्रीब के सभी हिस्सों में विकसित ग्रामीन संस्कृती के कई प्रमान मिले है ग्रामीन खेती हर समाज पर पशुपालक योद्धाओं के आत्रमन से वैदिक संस्कृती का पहला विस्तार हुआ पराजित ग्रामीन समाज ने वैदिक योद्धाओं की भाषा अपनाई इस विशे पर भी अनेक मत हैं कि क्या वैदिक जंसमू मद्ध एशिया से भ्रमन करके सिंदू घाटी सभीता के पतन के समय भारत पहुँचे या वो भी सिंदू तहजीद के लोगों के साथ सिंदू घाटी की हो रहा है लेकिन खेती बाड़ी और नागरी करन में उन्हें ज्यादा समय लगा तरह तसमूर कीजिए दूर से आए हमारे पुर्खे नदियों के किनारों पर पहुँचते हैं इस नजारे में उन्हें कितनी उमांग और खुशी से भर दिया होगा फिर क्या ताजुब जो इन्हों ने इन नगियों के सामने सर जुकाया और अपनी मीठी जबान में इनकी प्रशंसा की हे जल हे उदड नीर है सुख स्रोत है हमें बल दो उर्जा दो बहान आनंद दो हे जल जैसे शिशु को माता दूद पिलाती है वैसे ही हमें भी मंगल में रस दो हे जल हमें तुम रोख मुख कर हर्श दो हम तुम्हे स्वीकार ले हमें वंश बुद्धी दो हे जल अभिलाश तुम हो आउश दी तुम हो आरोग्य हो अगनी हो हमारे जीवन दाता हो हे जल तुम शान्ति हो सुख हो तुम अभिष्ट हो जल दे हम जी हम तुम हम पर बरसो बरसो दो शरो शाखरो पानी का पाखरो रच का बर्च का बेहरो हमें शुक्ति का अम्रित दो मैं जल में हूँ जल के रस में हूँ जल में हूँ अगनी तुम जल में हो आ मुझे ते जो मैं कर दो हम यहीं पर डेरा डालेंगे मुझे याद है वरसों पहले हम यहीं अपने मवेशी चराने लाएं साथ नद्यों वाल यह धरती तुम्हें अच्छी लगी सुटेजा क्या तुम्हें अब भी सोचते हो कि मैं तुम्हें बिना मतलब इदर उदर लिये जा रहा है ताथ आपके जित की वज़े से हम सब लोग यहां हैं वरना कभीले वाले इस सियात्रा की तकलीफ कहां बरदा होती हैं जिनमें चरागाहों की खोज के साथ साथ धन संपदा के अड़े भी खोजे जाते हैं और ये पशुपालक बाद में उन अड़ों को लूटते हैं और पशुओं को वसूली में हथ्याते हैं वैदिक लोगों का फैलाओ इन सभी मिले जुले उद्देश्यों से ही हम अपने रास्ते पर जा लेते सरदार बीज में असरों का गाउं पड़ा हम ने उपर हमला किया और इन मवेश्यों पर कवजा कर लिया अच्छा हुआ अब हमारे पास अधिक पशु हो जाएंगे इन दो हम इन जानवरों का करेंगे क्या हड़ी और चमड़ी के धांचे ब अच्छा सरदार अवेश्यों और दासों में से हमें सानी मिलेगा क्या इंद वर्चा वतावली मत करो हमेशा कितर हरे को उसका हिस्सा मिलेगा कि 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 वैदिक लोगों उनकी भाशों के आगमन और उनके विस्तार को एक गतिशील सांस्कृतिक संपर्ग के रूप में देखना चाहिए जो सदियों तक चलता रहा यह लकड़ी की पट्टी का माता है और यह उपर वाला काश्ट छड़ पिता दोनों मिलकर अगनी को जन्म देते हैं अब यही उचित समय है तुम इन सब के अर्थ समझ लो प्रस्तीम न प्रत्वीम यही राजेव अमवानी बेना वह सांस इस बात का प्रतीक है कि सूर्य अश्वा सूरज से गनी लाया है थेमन जैसे धन कामना से जन्म जुड़े हुए रत कायश गाते हैं हम भी वैसे ही किर्थिमान शक्तिमान अगनी के गुण गाए अगनी जो नायक है सहायक है अगनी जो अजर है सदा सुन्दर है आओ हम उस अगनी को बुलाए घर घर अगनी देव प्रज्वलित होता है रात के अंधेरे दिन के उजाले में आराधना पाता है नहीं होता जिसके नियम का अपालन आओ हम उस अगनी को सजाए अगनी इंड्र सोमाद देवता रक्षक है सहायक है वे हमारे पोशक है तभी हम कभी नश्ट नहीं होंगे आओ हम अपने शक्त्र को हराए आओ हम उस अगनी को बुलाए अब हर घर का ग्रेपती ग्रेपत्य अगनी और अपने पूरवजों पित्रों के लिए दक्षिना मुंद हेतु अगनी लेने आएगा खूर के लेकि लेत सिаст म Town Town Hill आप १ए लें लेख Lif מהत्न मद मदी लेकियो के लम मारे करkaa केstate appointment मत पर तन्म परमारे करें अज़े बड़ी निर्जटा सहा का गया है तात्य नहीं नहीं यह सब गर्मी की वज़े से हो रहा है अज सुनी के पशे तो इसके आदी है सुतेजा जो पता लगाओ आस-पास कई मवेशी है या नहीं हो तो पकड़ के लिए आए हम यहां इसलिए कत्रत हुए है कि मृत पर्शों के बदले में नए मवेश्यों के लिए क्या किया जाए राजन क्या सुतेजा मवेश्यों की खोज में नहीं गया हां लेकिन अभी तक वो लॉटा नहीं है राजन आपसे जो भी काम देते हैं वो कोई भी काम डंक से नहीं कर पाता मैंने उसे कई बर समझा दाथ मैंने बश्यों को ढूंड लिया है मैंने मवेश्यों को खोज लिया है कहां सुरा के प्याले में बहुत ही सुन्दर मवेश्यों का जुन है प्रियमेदा पड़ियों के बस सी गायों का बाड़ा, वे लोग योद्धा नहीं है, मज़े में रहते हैं बस, चीजे खरीदते और बेशते हैं, उनके परशुब बहुत ही सुन्दर है तात, बहुत सुन्दर अगर हम उन्हें भाइभीत कर दें, तो शायद हमें गवए दे दें, ठैरो राजन, एक काम करें? क्या? यह दि हम सर्मा को भेजें, सर्मा शुवान देवी है, वो उसकी बाद अवश्य मानेंगे, हम सर्मा को भेज कर पशुंकी मांग करेंगे, ठीक है, पर तुम्हें उसके स आज जाना होगा, अच्छा, कल सोर्यास तक वापस लोट आना, इतना समय परियापत है, हाँ, सुनो, तुम उसके पीछे रहना, पढ़ी बस्ती की सारी बनावट समझ लेना, हो सकता है, हमें उन्हें लड़ना पड़े, अच्छा राजन, अच्छा राजन, कर दो कर दो हुआ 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 है कि अजय है कान हो तुम कर सो आई इतना बड़ा फासला कैसे पाकर आई रहा मैं बहती, रसा सरीता कैसे पार कर आई, बता कैसे आई मैं सर्मा, इंद्र की भेजी हुई दूती सुना है बहुत बड़ा गौधन है तुम्हारा, उसी को देखने चली आई वो भी रात को, पार करके नदी की आकास छूती लेर को दर गई थी नदी हमसे, रादी उसने चली आई कौन है इंद्र ये जो स्वामी तुम्हारा, और कैसा, स्वान बनकर घुमते हैं दूत जिसके क्या उजाले से दहलता जी तुम्हारा, अच्छा किया जो इंद्र ने तुम्हे आ भेजा अगर वो खुदी यहां आते तुम मित्रता करते हैं उनसे, स्वामी बनाते, समलता नहीं है गोधनम से, सौब देते, रात को आराम से सोते, जो हाँ, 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 ना समझ पढ़ियों, इंद्र सब को समस्ता है, छलकपड जानता है, आकास चूती शिखर की उचाईया पाताल तक पहुची हुए गहराईयां, रोप नहीं सकेंगी इंद्र को, आएगा पणियों, इंद्र तो आकर रहेगा, वो विनाशी, स्वयम अविनाशी, सुला देगा सभी को, सदा को पैदा हुए हम पणी क्या सिर्फ सोने को, देखते हैं शस्त्रिया, कौन तब पलभर इधर, दुश्मनों की लाश बिच्चाती हुदर, जाओ, जागर केदो अपने इंद्र से, चाहता है गौए अगर, तो आना हुआ युद्ध करने इधर, मगर आना सभी जन्द से विरा लेकर, क्योंकि यहां से वापस लाट कर नहीं जाना है, बड़ बड़ाती जीव के खातिर है बहुत एक्पीर, वीर का धक्का नहीं सह पाएगा, नीचता के कर्म में डूबा हुआ ये शरीर, परवतों से सुरक्षत है ये कोश, अश्व हैं, गाएं हैं, विवित धन्धन स परिपून, हिरा है ये स्थान पढ़ियों से, करेगा एक पल में चून, बेकार में आई है तु यहां सर्मा, जा फिक्र में होगी तेरी मा, अरे रुक रे, सर्मा, ये अंधेरी रात, और तुम अखेली बालिका, नहीं लगता डर, फला होता यदि सोती वहां गर पर, मा के गले लगकर, दास तु सर्मा, दास का जीवन कहा अपना, यदि वो चाहे जियो तो जीना, अन्यथा मरना, नहीं तुम दुश्मन हमारी, नहीं दुश्मन हो, सुनो सर्मा, तुम हमारी हो, तुम हमारी बेहन हो, तुमको यहीं रहना, अरे इतना बड़ा गोधन, इसमें भाग है तुम्हारा, हो जाए बठवारा, तुम्हारा भाग है सौंते तुमको स्विकार है सर्मा बहन? कौन भाई? बहन भी कौन? मुझको इसम्मन नहीं स्विकार? जानता है इंद्र, जाने अंगिरस, मैं जा रही हुनी के पास, भरष्चे वैवार भी मुझको नहीं स्विकार प्राणों से है अगर प्यार, तो भागो पणियो, भागो पर्वत के उस पार अब भुशारन, जर्स मत कर शब्द तू अपने यहां, जा, जा कर कह दे अपने स्वामियों से, इंद्र के अनुगामियों से, हम ना देंगे पचु ने, अपने कभी भी पचु ने क्या हुआ, उन्होंने पचु देनास विकार कर दिया, क्या, ठीक है, फिर हम लड़ेंगे गायट गाता है, इंद्र के लिए गाना, मंत्रों से करता साधक, इंद्र की अर्चना, अपनी पानी से करते हम, इंद्र की आराधना उन्हों यही इंद्र का नेत्र है, सरवस्त्र देख पाता है, वही किर्णों से नेग बिगलाता, चल गिराता है चोटी चपड या विकड युद्ध में, जिसे हम बुलाते, वह इंद्र है शत्रू को हराने, वेज़ते मित्र को हम, वही तो वज़धारी इंद्र है इंद्र है सरवेश्वर, समर्थ है समर्थों में, चपल वेग से गुस्ता है अपनों में जैसे बलशाली विशव, प्रिष्टि वेग से गुस्ता है गवों के जुन्दों में इंद्र तुम चिसानों के धन धान के एक मेवस्वामी हो हम सब दिशाज्य सब के इंद्र को बुलाते हैं इंद्र तुम हमारे हो, हमारे ही रहो हमारे हो हमारे है आज़ा हमारे हमारे अज़ा हमारे हमारे कर दो कि उन्या जिन्होंने शहरों के उजड़ने के बाद भी जैसे तैसे व्यापार चलाय रखने की कोशिश कीृ पनी शबद भनियां से पूर्व का शबद है जो के स्वयम संस्कृत शब्द वनिक से निकला है और वनिक शब्द का जन्म हुआ पनी से संस्कृत में सिक्के को पन और वस्तू को पढ़ने कहते हैं सच्चनों सुनों वही शत्रुहर हमारा इंद्र है सभी भुवनों को ड़ाकर जिसने कमपित कर दिया है दास दल को रख भुपा में जिसने बंदी कर लिया है जीता है लक्ष जिसने शिकारिया जुहारी साथ सच्चनों सुनों वही विजेता हमारा इंद्र है जिसने चालिस साल पहाडों में चिपे शंबर कुमारा और अहंकारी अधिनानव को सोते में संगारा जो लोक पर आरोहन करते रोहिन को प्रहारा सजनो सुनो वही पराग्रमी हमारा इंद्र है तुराचारियों को जो हजर से दुचलता है जो घमंदी वैरियों के गर्व को पुचलता है जिसका नाम सुन दस्यों का दिल दहलता है सजनो सुनो वही वीरवर हमारा इंद्र है क्या इंद्र वाकि कोई मनुष्य था जो आर्यों का प्रमुख रहा होगा या फिर कोई कालपनिक चरित्र इरानियों में जरतुष्टी सुधारों के बाद इंद्र को दैव या दानव माना जाने लगा इसी तरहे असोर और राक्षस शायद उस समय की अन्य प्रमुख भारतिये जातियों के सरदार या देवता रहे होंगे मुखे शत्रू वे रहे होंगे जिनके राजाओं या सरदारों के साथ युद्ध को इंद्र द्वारा दैत्यों के संगहार के रूप में दर्शाया गया है इन दैत्यों में सबसे बड़ा संभर था जिसके पास बहुत से गड़ या पुर थे इंद्र इन पुरों को तोड़ने वाला पुरंदर है लेकिन ना तो इंद्र और ना ही उसके अन्याईयों का कोई शहर बनाते या बसाते हुए या किसी शहर पर शासन करने का ही वर्नन मिलता है लेकिन एक हिंद आरे बस्ती ग्राम कहलाती थी जिसका अर्थ बात तक भी गाउं ही रहा जो एक रात भर के पड़ाओं के लिए भी इस्तिमाल किया जा सकता था गाएं आएं हमारे घर रहें रम जाएं हमें सुख दें हमें सुख दें ये संतानवती मात आएं भोर में इंद्र देव के लिए पैदे गवो अपनी पछडो संग आओ को मल त्रण खाओ अमल दिमल जल पियो मधुल उच्च स्वर्मी रंभाओ धेनुओ हमें दूध दो हमारे काया को कांती दो हमारे काया को कांती दो तुष्टी दो तुष्टी दो हम जीए तुम्हारे आजीवन गुण गाए तुम्हारे आजीवन गुण गाए गाए हाए हमारे घर रहे रम जाए हामे सुख दे गाए आए हामारे घर रहे रम जाए हामे सुख दे हमे सुख दे वैदिय कभीलों का मुख्यकार युद्ध था और तकनीकी ज्यान ज्यादातार युद्ध के लिए रत अस्ट्रशस्द और आज़ार के निर्मान तकसीमित था भूमी को बारी-बारी से अलग-लग दलों को सुपा जाता था और दल आपस में उसे तक्सीम करते खेती बाड़ी उस समय तक इतनी अविक्सित थी कि जोती जा चुकी जमीन को एक ही फसल के बाद हर साल बदलना पड़ता था और फिर ये जमीन कुछ हरसे के बाद दुबारा इस्तिमाल में लाई जा सकती थी सरदारों को नियमित रूप से भेंट और उपहार दिये जाते थे बतौर कर लोगों की सामुदाइक गती विधियों का केंद सभागर था जो कबीले की पंचायत के अलावा मर्दों के आराम और आमोद प्रमोद की जगे भी मानी जाती थी सभा का पसंदीदा कार्य था जुआ अब तुम कहा जा रहे हो यहाँ बातूमसर मैं जरा बाहर जाके सवच्छा खाक्याता हूँ मैं सब जानती हूँ तुम कहा जा रहे हो तुम क्या समझते हो मुझे कुछ पता नहीं मत भूलो कि तुमने अपने पिता के सामने प्रतिग्या की थी मैंने कहा ना मैं सर्फ देखकर आ रहा हूं कि वो लो क्या कर रहे हैं मैं नहीं खेलूंगा बस पासे चलते देखकर तुम अपने आपको रोक नहीं पाओगे मत जाओ मैं पासे नहीं किरूँगा, बताया ना? अन्त तो गत्वा तुम आई गए सुतेजा, कोई भी प्रतिग्या, कोई भी शपत इससे बढ़कर नहीं है नहीं है सुतेजा, तुमने तो खसम खाई थे? एक बार, एक बार इंदुवर्चा आज मुझे लग रहा है कि मेरा भागी मेरे साथ है लओ पासे आ, ये पासे जंजावात में पेड से टपके फलों से बने ये पासे विसाथ पे गिरते लुड़कते सरकते फिसलते हिलते करनभूल जैसे पासे सुक लुटाते है मुझ पर जहने कैसे कैसे मुझ वद पर वद पर उगी सोम की लताका रज भी नहीं बहकाता उतना उससे भी ज़्यादा बहकाते नशाजगाते ये अरे काटे पासे जो जुआ खेलता है उसकी सास बीती रस्तार करती है काणों से प्यारी पत्नी भी उससे छोड़ जाती है माया मोहमम का जयाती दय में उसकी लिए खुपश्टी नहीं है बज पुणी भोड़ी है सस्ते में भी नहीं भिक्ती है अरे की आप पटे ही दूजरे पकरते हैं दुआरी की पत्नी कहा माता पिता भाई खोई नहीं सहाई उल्टे यहीं कहते बाद दुणी जाननी से अपनी दूजर अपने हिसा नहीं जाओंगा नहीं जाओंगा फड़ पर मैं संकल्प करता हूं योही चले जाते हैं मुझे छोड़कर मेरे जुआरी मित्र त्योंही पिछर जाता हूं अरे जाता हूं पीछे पीछे और सुनता हूं पासों की बानी की आओ आओ मित्र कहा थे दौड जाता हूं जैसे स्री हो कोई जारिनी नभी चारिनी आहां पासे क्या जानो तुम मेरी उदावली जब आता हूं तुमारे पास जीत लूंगा सारी दुनिया यही होती है आंस उठाता हूं तुमें कापता हूं समलता हूं पासे घनकाता हूं गिराता हूं आँ बासों विश्वास घाती तुम उनके हो जाते हो तुम मेरे दुश्मनों के कैसे नीच हो तुम पद्निय जुवारी की विरह में जल रही है माताय जुवारे की भच्के बेटे की आँख में भुल रही है कर्द में डूबा जरा हूँ अधनकिया पेशा में जुवारी आधी रात को दस्ता घरों में पिराना चोरी देखता दूसरे सजे घरों को फ्रियों को सुखी जो अपना घर दी अपनी आसमा हाथी दुखी जो खेलता है जुवारी अपनी को पूस्ता मन ही मन रोजा है सुबा को देही खेलता दुबारा दिन मर भूपो पेटा बेचारा सांजी जो मुझे इस बाद जीतना है चलो घर वापस चलो चुतेजा मैंने तुम्हें आने के लिए मना किया था अब बच्चे नहीं हूँ मैं अपना भला भुरा बच्चे अच्छी तरह समस्ता हूं तुम जाप उसमाल के बोलो बजबंदू तुम्हारे पिता ही नहीं हमारे सरदार भी है जाप उतीजा ना तुम्हें लजज़ा आतिया और ना कर्तव्यों को ग्यान है पिता के शब्द कोई अर्थ नहीं रखने घता उत्धु कोयारी लिया ठिए उत्व इस से अन्हीं से ब miracle है वरून है पूछता मैं स्वयम से मैंने किया है पाप कौन सा पूछा मैंने विद्वजनों से कहते हैं वे एक स्वर में तुझ से निश्चे ही रुष्ट है वरून यह होप उसका वरून है मैंने समझ बूझ कर नहीं किया पाप है कराया मुझसे मदिरा ने जुए ने क्रोध ने अज्ञान ने कभी बड़ा छोटे को धनी निर्धन को बलवान निरवल को पाप की दिशा में ले जाता है पाप कर्म नित्रा में भी कभी न रुकता कभी विनाश नहीं पाता है आती है आती है देखो उशा आती है आंख खोल कर देखे जग को ये बतलाती है सूरज की पहली ही उठकर नार नवेली सी सज़ज कर घनेती मिर को दूर हटाने जोती जलाती है वर्दो ऐसा हमने भै हो यूद करें तो सदा विजय हो प्राणों को छुकर के उशा तेज जगाती है धरा धान्य दो गोधन भी दो देह आयू के साधन भी दो किरणों से नहला कर उशा मन चंकाती है आती है आती है देखो उशा आती है देखो उशा आती है देखो उशा आती है प्राणों मन चंकाती है देखो अ हो देखो प्राप मांदानाम व्राणों प्राणों प्राणूर कि अगने आहुति का अन्न लो, किर्थिमय देव प्रियस्तु तिलो, हे मेधाविन हे जीवन रसदाई, काई हमने जो मन भाई स्थुति वहलो, हे अगने लोक में बंधु कौन है, यज्य कौन है, किसके आश्रित तुम कौन हो, हे अगने लोक के तुमी बंधु हो, तुमी सखा हो, मित्रों में प्रिय मित्रों के तुमी मित्र हो, हे अगने यजन करो तुम, मित्र वरुन का हमारे लिए, इन्द्रादी देवता का यजन करो, यजन करो विशाल यग्य का, अपने महान घर का यजन करो, अगने म्यूच्जु मत्य, अज़ थाए, अज़ थाए, उठाए, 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 शिकर मत करो, मेरे पित्रों के पास जाने का वक्त आगया पित्रों से मिलो यम से मिलो पुन्य कर्म के इश्ट फल से मिलो पाब मुक्त हो कर अपने घर लोटो नवगरिमा मैं तेजस्वी देह से मिलो हे यम अपने मार्ग दर्शक विहरक्षक चतुर्द्रक दोनों श्वानों को मृतक की रक्षा का आदेश दो मृतक का कल्यान करो मृतक को आरोग्य दो हे अगने इसके जन्म रहित अंश को अपने देज से तपाओ पहलाओ अपने को पवित्र ज्वालाओ जलाओ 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 हे जानकार अगने अपनी मंगल मैं मूर्ति से इसे उन्य शील लोको में ले जाओ पुन्य शील लोको में ले जाओ पुन्य शील लोको में ले जाओ जैसा कि आप सभी को विदित है कि आज हम यहाँ एक बड़े ही उपचारिक कारी के लिए कत्रित हुए हैं हम सब अपने राजन वजबंधू के स्वर्गवास होने पर शोक संतप्त हैं वो हम सब के पिता समान थे वो अपने कुशल नेतुरत में हम सब को इस साथ नदियों वाले देश में लाये थे वरना ब्रहमवर्त में हमारे बच पाने की कोई संभावना बाकी नहीं बची थी आज हम उन्हें के उत्राधिकारी के चुनाव के लिए यहां इकठा हुए हैं आप मेंसे जो भी इस पद के लिए अपना नाम देना चाहे दे सकता है और उसके बाद आप जिससे भी उप्युक्त समझें उससे आप अपना राजन चुनें मुझे पहले ही दो अबलाशूं के बारे में बता दिया गया है एक तो हमारे स्वर्गवासी राजन के पुत्र सुतेजा हैं और दूसरे इनके सहयोगी योधा प्रियमेधा इसके अत्रिक्ट कोई है? हाँ, मैं भी चुनाव लड़ना चाहता हूँ तो तीसरा नाम भी है, बहुत ही विनम्र, इंदु वर्च्छा चुनकि मैं आप सब मैं उम्र में बड़ा हूँ इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप सब मुझे पहले बोलनी की अनुमती दें जैसा कि आप सब जानते हैं राजन वजबंधु मेरे बड़े भाई समान थे मैं बहुत छोटा था जब मेरे पिता का देहांत हुआ ये राजन वजबंधु ही थे जो ने मुझे युद्ध कला और शिकार का पार्ट पढ़ाया मुझे आज भी वो दिन याद आते हैं जब हम अपने पुराने देश ब्रमवरत में कई कई दिनों इकते शिकार पर जाया करते थे आज आप अपने नए राजन चुनने से पहले मैं चाहूंगा कि आप एक बात को ध्यान में रखें कि मैं इस कभीले की रख्षा मैं कभी पीछे नहीं रहा और ना ही दुश्मन उसे वसूली में बस मुझे और कुछ नहीं कहना है बहुत ही अच्छा बोले तुपरीय मेधा, बहुत ही अच्छा और अब सुते जा सज्जनों आप सभी हमारे कबीले के सम्मानित ग्रहपती हैं जो आज हैं एकत्रत हुए हैं आप मुझे अच्छी तरह से जानते हैं मैं वजबंधू का जेश्ट पुत्र हूँ मेरे पिता एक महांतम राजा थे और इस कबीले के सरदार भी चुकि वे इस कबीले के सरदार थे इसलिए प्रिय बंधू से अधिक अधिकार इस प्रत्तर मेरा हैं बस मैं इतना ही कहूंगा और अब इंदू वर्चा मित्रो भायो और साथी योधाओ मैं ना तो पूरवजों की बात करूँगा और ना ही अपने युद्ध कोशल की परंत्व आप सभी जानते हैं कि मैं हमेशा दुश्मनों से प्राप्त वसूली के बटवारे के लिए बोला हूँ यदि मुझे राजन बना दिया गया तो आपको पशुधन घोड़ों थोने और दासियों की कभी कमे नहीं होगी बस तो आप सभी ने तीनों प्रत्याशों को सुना अब आप जिससे भी उप्युक्त समझें उससे आप चुने प्रिय मेधा की पक्ष में जो जो हैं वो अपना हाथ उपर उठाएं और सुतेजा के चाहिने वाले भी अपना हाथ उपर उठाएं और इस तरह इंदू वर्चा के चाहिते भी अपना हाथ उपर उठाएं एक, दो, तीन तो हमारे नए राजन प्रियमेदा है प्रभो तुम्हारी रक्षा करे हम वेड़ी पूर्वक अशुमेद येगे करके तुम्हारा राज अभिशेक करेंगे इंदर तुम्हारी सालता करे अश्व हे अंतरिक्ष के आदी जल में उदित हुए तुम्हारा जन्म भी महान तुम्हारे पंक जैसे बाज पक्षी के गिरण भुजाए गिरण के समान यम के दिये अश्व को प्रथमत्रिलो की कृतने रथ में जोडा इंदर ने सवारी की गंधर वोने लगाम को पकड़ा देवताओं ने जुतिमान सूर्य से अश्व को बनाया अश्व को बनाया अश्व हे तौड़ता रख तेरे पीछे चलता है मनुष्य उसके पीछे चली जा रही सुहागी ने पीछे गोधन उनके भी पीछे जददारी तेरी मैज़्वी की करे चाहना देवता करते चलते तेरी सराहना चला जा रहा अश्व बलशाली देव्य मन में अपने जान करता आता है बली के सल्वर अश्व का बंधू अजलाया जाता अनुगमन करता है सबसे पीछे कवियों ग्यानियों गदल गाता गाता जाओ अश्व तुन जाओ माता पिता के पास जाओ परमधाम पाओ पाओ देवताओं कास्तवन हविर्धाता को धनसंपता दिलाओ माताओ अन्या वाओ पाओ आया याउ तवक्ट बril वेद आरियों के दिल की पुकार थी जब वो भारत की जर्खे जमीन की ओर बढ़े आरियों सोच का सरचश्मा वही था जिसे एरान में अवेस्था पैदा हुआ फिर उन ख्यालों की तरक्की हिंदुस्तान में आकर हुई वेदों का तबसरा रबिंदर ना ठाकुर यूं करते है जीवन के अचरज और भै की तरफ एक जन समाज की भावनाओं का ये शायराना दस्तावेज है अपने सरल विश्वास से सबने प्रकृती की हर शक्ती में हर तत्व में देव रूप देखा पर ये विश्वास साहस और आनंद भरा था और उन्होंने रहस से में तसवर में जिंदगी को एक दिलकशी दी लेकिन रिगवेद खुद सदियों की सोच और सभ्यता के विकास कसार है जिस दोरान सिंदु घाटी तहजीब और कई दूसरी तहजीब में फली फुनी इसलिए रिगवेद में ये जो अरपन है वो मुनासिब लगता है हे रित्विज, हे पूर्वज, हे आध्यमारगानवेशी, वंदन है हिरन्य गर्वात समवर्तताग्रेव, भूतस्य जातपतिरे का आसीत सदाधार पृतिविम्ध्या मुतेमां, कस्मई देवाय हविशाविदेम वह था हिरन्य गर्व स्रिष्टि से पहले विध्यमान वही तो सारे भूत जात का स्वामी महान जो है अस्दित्वमान धर्ती आसमान तारण कर ऐसे किस देवता की उपासना करें हम हविदेकर जिसके बल परते जो मैं है अंबर, पृत्वी, हरी, भरी, सापित स्थिर, स्वर्ग और सूरज भी स्थिर ऐसे किस देवता की उपासना करें हम हविदेकर गर्व में अपने अगनी दारण कर पैदा कर व्यापाधा जल इदर उदर नीचे उपर जगा जो देवों का एक मेव प्राण बन कर ऐसे किस देवता की उपास ना करें हम हमिदेकर ओ स्रिष्टि निर्माता स्वर्गर चेता पूर्वज रक्षा कर सद्य दर्म पालक अतुल जल नियामक रक्षा कर